Doctor Ram Manohar Lohia Awadh university के रिज़ल्ट के बारे में हम आपको संभावित तिथि फिर से बताने आए हैं। हम आपको पहले बता दें कि हमने आपको एक संभावित तिथि बताई थी कि 30 जुलाई तक ही रिज़ल्ट आ जाएगा। वो तिथि जो है, जो पूर्व कुलपति थे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मनोज दीक्षित, उन्होंने अमर उजाला के साथ ज्वाइन एक वेबिनार में उन्होंने ये बात खुद कही थी कि हम 10 दिन के अंदर रिज़ल्ट दे देंगे। तो उसी के आधार पे हमने वो वीडियो बनाई थी। अब फ़िलहाल हमने आपको ये भी बताया है कि आ, अवध यूनिवर्सिटी के कुलपति बदल चुके हैं। पहले कुलपति प्रोफेसर मनोज दीक्षित थे, अब कुलपति प्रोफेसर रवि शंकर सिंह आर वी सिंह बन गए हैं। तो इन्होंने फिर से एक मीटिंग करी है सारे के सारे जो डीन्स हैं डिपार्टमेंट्स के, उसके अलावा जितने कॉलेजेस हैं उसके प्रिंसिपल के साथ। तो समस्या अब आपको मैं बता रहा हूँ क्या है। कुछ जो कॉलेजेस हैं उनकी जो रिजल्ट आ चुकी है वो वेबसाइट पे अपलोड हो चुका है, कुछ का अपलोड हो रहा है। जो कैंपस के रिजल्ट्स हैं उसमें भी अपलोड हो रहे हैं कुछ, और कुछ हो चुके हैं। रिज़ल्ट रिलीज़ न करने का मामला ये है कि रिज़ल्ट रिलीज़ साथ में ही किए जाएंगे। और अगली एक बात और रही कि ये देरी कहाँ से हुई, तो देखिए दो तीन कारण पड़े इसमें। पहला कारण तो ये कि जितने भी कॉलेज हैं तो यूनिवर्सिटी द्वारा कॉलेज को कहा गया कि जितने स्टूडेंट्स का बायोडेटा है, उनके इंटरनल बेसिस वगैरह जो हैं तो वो आप उपलब्ध कराइए। फिर कॉलेजों ने ये एच ओ डीज़ पे टाल दिया कि हर डिपार्टमेंट के जो डीन हैं या हेड ऑफ डिपार्टमेंट है वो ये डेटा उपलब्ध कराएं कि स्टूडेंट को कितने मार्क्स पे लास्ट सेम में मिले हैं, या अगर वो फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट है तो उसने उसका परफॉर्मेंस, क्लास परफॉर्मेंस का एफ आर आई इंटरनल मार्क्स उस बेसिस पे मिलने थे। लेकिन उन्होंने समय से वो नंबर उपलब्ध नहीं कराए, न एच ओ डीज़ ने कॉलेज के प्रिंसिपल को उपलब्ध कराए, न कॉलेज के प्रिंसिपल ने परीक्षा नियंत्रक कार्यालय को उपलब्ध कराए। तो परीक्षा नियंत्रक कार्यालय का कहना है कि इसी के कारण देरी हुई है doctor Ram Manohar Lohia Awadh university के रिज़ल्ट डिक्लेयर करने में। अगली बात ये हुई कि यूनिवर्सिटी कैंपस के रिजल्ट्स, उसमें भी सेम वही बात हुई कि यूनिवर्सिटीज़ जितनी भी कॉलेजेस हैं और यूनिवर्सिटी के भी डिपार्टमेंट्स को एक नोटिस जारी किया गया था परीक्षा नियंत्रक के द्वारा कि आप अपने रिजल्ट्स और डेटा उपलब्ध करवा दें छात्रों का। लेकिन कुछ लापरवाही उनकी तरफ से बरती गई, तो ये समय से ये चीज़ें नहीं पहुंच पाई। तीसरा कारण हमने आपको एक वीडियो में पहले से बताया था कि रिज़ल्ट ना आने की ये वजहें हैं, क्योंकि अभी नरेंद्र मोदी के साथ जो पाँच अगस्त का प्रोग्राम हुआ तो उसमें avadh university ही इन्वॉल्व थी, जितने भी दीप जो जले तो उसमें उसी के वॉलंटियर इन्वॉल्व थे, तो उसकी वजह से भी देरी हुई। लेकिन फ़िलहाल मैंने बात की है तो अब अब ये कहा जा रहा है कि कुछ रिजल्ट्स अपलोड हो चुके हैं, कुछ अपलोड हो रहे हैं, इस समय काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। तो आ, 25 से 30 अगस्त के बीच में आपके रिज़ल्ट हर हाल में आ जाएंगे। जो 10 दिन का स्टेटमेंट है, ये फिर से नए जो कुलपति हैं उन्होंने ये बात कही है कि 10 दिन के अंदर वो आ, कोशिश कर रहे हैं, प्रेशर बना रहे हैं, तो रिज़ल्ट 10 और 15 दिन के भीतर आ जाएगा। तो सारे कोर्सेज़ का हम ये मान के चल सकते हैं कि 25 और 30 के बीच रिजल्ट आ जाएगा। फिर से हम आपको बता रहे हैं कि हम the university connection पे केवल ऑथेंटिक बातें बताने का प्रयास करते हैं, लेकिन सवाल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। अभी हमारे पास कोई ऑथेंटिक या लिखित कोई नोटिस वगैरह अभी हमारे पास नहीं पहुंचा है। आ, को, क्यों, कोई क्योंकि जो नोटिस, एक नोटिस है भी कि जो एच ओ डीज़ को जारी किया गया था कॉलेजेस को, तो वो ऑफिस इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत वो नोटिस हम आपको पब्लिक में नहीं दिखा सकते हैं, ये भी प्रॉब्लम है हमारे साथ। तो ये आ, आप मान के चलिए कि 10 से 15 दिन के भीतर आपका रिज़ल्ट आ रहा है सारे कोर्सेज़ का, इवन बीएफए एग्रीकल्चर वगैरह का भी। बनाए रखिएगा the university connection, जैसे छोटी बड़ी खबर आती है हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। Stay tuned, stay healthy, stay safe. Thank you.